हम प्रश्न संख्या दो का आंसर को देखते हैं। ये प्रश्न संख्या बहुत बार पूछा जा चुका है, इसमें आपको मतलब बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत भी नहीं है, एक बार आप प्रैक्टिस करते हैं तो इसका आंसर कर सकते हैं। लेकिन बहुत बच्चों ने हम देखा कल एग्जाम में कि बहुत बच्चे नहीं बना पा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही गोल घेर कर चले आ रहे हैं। और कल एग्जाम हो रहा था तो ये आपका वीडियो अपडेट नहीं हो पाया है, सारे आंसर नहीं मिल पाया है। तो आज के सेशन में चौदह दिसंबर से आपका वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और सभी का आंसर एक करके आते रहेगा। तो आप इसको चाहते हैं कि सभी आंसर देखें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें कि सारे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दो नंबर क्वेश्चन है, आपको पढ़ चुके हैं पूर्व के वीडियो में कि बता चुके हैं क्या चीज़ें हैं, तो फिर एक बार हम आपको रिपीट कर देते हैं। Draw an ellipse by four centre method, major axis आपको एटी एम एम और माइनर एक्सिस आपको फोर्टी एम एम। इसको कैसे करना है आपको ध्यान रखना होगा प्रश्न संख्या दो के आंसर करने के लिए। इसमें क्या करना है, आपको यहाँ पे मेजर एक्सिस ड्रॉ करना है, जो कि दीर्घ अक्ष बोलते हैं, माने बड़ा लाइन जो होगा वो आपको मेजर एक्सिस होगा। तो यहाँ पे आपको सेंटर लाइन देते हुए इस तरह से आप एक एक्सिस बना लीजिएगा। इसके वर्टिकल में परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ करना होगा दूसरा एक्सिस जो कि माइनर एक्सिस होगा। इसका लेंथ आपको बता दें कि कितना था, यहाँ पे मेजर एक्सिस का आपका वैल्यू था वो एटी एम एम है और माइनर का, माइनर एक्सिस का जो वैल्यू आपको फोर्टी एम एम है बाबू। इस बात को आपको जानकारी रखना है। तो इसमें क्या करना होगा कि यहाँ पे आपने पहला मेजर एक्सिस ड्रॉ कीजिएगा जिसका लेंथ हो जाएगा एटी एम एम। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सेंटर मान लेते हैं। सेंटर मानने के बाद आपको क्या करना, फोर्टी इधर लेंगे और फोर्टी दूसरे साइड में लेंगे। यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे फोर्टी फोर्टी पे, तो मान लिया कि ये फोर्टी है मेरा और ये फोर्टी है, ठीक है। आपको डिवाइडर से लेना होगा इस पर आपको। जस्ट इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोटेक्टर यानी कि आपके पास जो सेट स्क्वायर होता है उसको रखिएगा, सेट स्क्वायर उस पर प्रोटेक्टर का दिया रहता है और वहाँ पे 90 डिग्री पे पॉइंट मार्किंग कर लीजिए 90 डिग्री पे, और इसको क्या कीजिएगा वर्टिकल में क्या कीजिएगा, इसे सेंटर लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा इस तरह से। और सेंटर लाइन में ड्रॉ करते हुए ध्यान रखना जाता है कि एक बड़ा डैश होता है, एक छोटा डैश होता है। हो सकता है कि मेरा लाइन टेढ़ा हो, हम फ्री हैंड में स्केच कर रहे हैं यहाँ पे आपको बताने के लिए। इस पर आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे 20 लेना होगा और यहाँ से 20 लेना होगा, ठीक है। 20 लेने के बाद इसे मार्किंग कर दीजिएगा, यानी कि आप चिन्हित कर दीजिए कि यहाँ पे हमारा 20 आ गया और ये 20 आ गया, ठीक है। ये वैल्यू इस पर नोट नहीं की जाती है, हम आपको समझाने के लिए नोट कर रहे हैं। जस्ट इसके बाद आपको क्या करना है कि ये 20 से 40 को ये ड्रॉ कर लेना है, यानी कि आपको लाइन ड्रॉ कर देना है। यहाँ से आप मिला लेना है, ट्रायंगल बन जाएगा इस प्रकार से। ट्रायंगल बनने के साथ क्या कीजिएगा कि यहाँ से आपको जो 20 वैल्यू दिया था, यानी कि 20 त्रिज्या लेकर आपको ये पॉइंट कर दीजिएगा। मान लेते हैं इसको, है ना, कि इसे ए और इसे बी डिनोट कर दिए और इसे सी और इसे डी पॉइंट डिनोट कर दिए। ये कट रहा है तो ये ओरिजिन हो जाएगा। तो हम क्या कि ए और सी को आपस में मिला लेंगे, है ना। उसके बाद सी को सेंटर डिनोट करते हुए हम क्या कर देंगे, सेंटर यहाँ कर देंगे, इक्वल टू सी हो जाएगा और सी होगा रेडियस हम ले लेंगे रेडियस जो होगा वो रेडियस हमारा हो जाएगा ओ सी, ठीक है, ओ से सी मानिए चाहे सी सी ओ कर दीजिए, ठीक है। और आपको इसके बाद चाप खींचना होता है, चाप सी को केंद्र मानते हुए ओ सी या सी ए त्रिज्या लेकर आप एक चाप खींचेंगे इस प्रकार से, तो चाप इसको काट देगा, ठीक है। तो कटेगा तो इसे हम मान लेते हैं कि ये पी पॉइंट है, ठीक है, ये जो आपको ट्रायंगल का साइड है उसके कट करेगा। तो आपको यहाँ करता है कि ए और क्या करना है, यहाँ पे जो पी पॉइंट है ए पी को हमको दो बराबर भागों में, है ना, इक्वल भागों में डिवाइड करना होता है। तो एक बार हम क्या करेंगे, कंपास के नीडल को ये पी पॉइंट पर रख के ऊपर कट करेंगे और नीचे कट करेंगे, और एक बार हम क्या करेंगे, ए पॉइंट पर रख कर ऊपर कट करेंगे और नीचे कट करेंगे। इस प्रकार से हमारा ये कट हो जाएगा। तो ये दोनों को मिलाएंगे आपस में इस तरह से, मिलाने पे ये क्या हो जाएगा कि ये और ये इक्वल हो जाएगा। यही वैल्यू आपको क्या करना होता है, मान लिया कि यहाँ पे इसको हम टी मान लेते हैं, तो ए टी को हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे लेते हैं, ये हमारा वैल्यू ए और टी के बीच हो जाता है। तो इस वैल्यू को हम लोग मान लेते हैं के, ए टी को वैल्यू को हम लोग यहाँ दिखाए, है ना। और इसके बाद क्या करेंगे कि ये पॉइंट यहाँ कट रहा है तो इसको हम लोग एफ से डिनोट करते हैं, तो इसे एफ वन करेंगे, फोकस हो जाएगा, और के से एफ को मिला लेंगे। क्या करेंगे, के से एफ को मिलाएंगे, जो तो के को एफ से मिला लिया मैंने, ठीक है। अब के से एफ तक मिलाने के बाद आप देख रहे हैं कि ओ एफ जो वैल्यू है वहीं ओ एफ क्या करना, ओ एफ वन है तो ये ओ एफ टू आपको करना होगा, इधर से इधर लेना होगा। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, इसके अपोजिट में यहाँ ले लेंगे, तो ये हमारा वैल्यू होता है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, के को आपको यहाँ ये पॉइंट जो है ये एफ टू पॉइंट हो गया, के को एफ टू, तो यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार कि इसका सेंटर वन मिल चुका है, यहाँ पे देखेंगे तो टू मिल चुका है, और ये हमारा थ्री हो जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पे थ्री को भी हम मिला लिए इस तरह से, थोड़ा सा इसके आगे बढ़ा कर रखेंगे। आप देखेंगे कि ओ से के के जो डिस्टेंस है, ओ से के के बीच का डिस्टेंस है, कि इसको अपोजिट में नीचे ले लेंगे, तो इसे हम मेजर कर लेंगे ओ से कितना है, ओ से के के बीच की दूरी कितना है। तो एक बार देखिए हम इस तरह से हम मेजर कर रहे हैं कि हमारा ये आ रहा है मेजर, ठीक है। तो हम इसको ले लेंगे इस तरह से यहाँ तक, ठीक है। ये आपके पास सारा टूल्स होगा तो उससे आप कर सकते हैं, मेरे पास फ्री हैंड बना रहे हैं, इसका मेथड यही हम बता रहे हैं आपको, ठीक है। इसमें देखिए अब क्या करना है, अब आपको जो पॉइंट वन है और थ्री है इसको मिला देना है यहाँ पॉइंट फोर से, ठीक है। तो क्या करेंगे, हम इसे मिला लेंगे। इसको कंप्लीट करने के बाद आपको आ जाता है यहाँ पे पॉइंट वन, वन ए हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया और फोर हो गया। इस तरह से आपका चार सेंटर पॉइंट मिल चुका है। अब इसके बाद है कि आपको इसमें इलिप्स बनाना है, तो इलिप्स कैसे बनेगा उसको समझिए, रेडियस कहाँ से लेंगे उसको समझ लिए। तो आपको क्या करना होता है कि ये पॉइंट फोर से आपको ये पॉइंट सी तक की डिस्टेंस लेनी होती है, ठीक है। एक बार फिर से समझ लेंगे कि रेडियस जो हमारा होगा रेडियस बड़े चाप के लिए वो हो जाएगा फोर से सी के बीच, क्या हो जाएगा रेडियस फोर सी हो जाएगा। दूसरा हमारा रेडियस जो होगा है ना टू, वो आपको यहाँ पे सेंटर के हो जाएगा और रेडियस हमारा के से क्या हो जाएगा, ये आपको डी हो जाएगा। रेडियस क्या हो जाएगा के से डी, या फिर यहाँ पे हम नामकरण किए हैं थ्री, तो इसे हम थ्री और डी बोल सकते हैं। रेडियस हमारा क्या हो जाएगा थ्री से डी हो जाएगा, या फिर इसे के पॉइंट से हम यह डी पॉइंट डिनोट कर सकते हैं इस प्रकार से। तो अब यही आपको चाप खींचना होगा। तो देखो भाई हम यहाँ चाप खींचेंगे, यहाँ पे मान लो कि ये रखते हैं और इस प्रकार से हम इसे राउंड करते हैं। तो यहाँ से हम इसको राउंड करेंगे इस प्रकार से, ये आपको राउंड होगा, ठीक है। तो अब देखिए भाई कि आपको केंद्र जो बिंदु है चार पे आपको कंपास के नीडल को रखना है, चाप खींचने के लिए आपको त्रिज्या ले लेना है ये फोर से सी तक, पॉइंट सी तक, और एक चाप खींचना है। तो इसको आप डार्क कर लीजिएगा, आपको डार्क होना चाहिए जब भी बनाएंगे तो इस सभी लाइन आपको डार्क होनी चाहिए, इससे हल्का ही सभी लाइन होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा अपोजिट क्या करना है आपको, यानी कि पॉइंट थ्री या के को आपको सेंटर मानना है और के या थ्री से आपको डी तक डिस्टेंस लेना है, यहाँ पे लिखे हुए हैं रेडियस के लिए। अपोजिट में हम चाप खींचेंगे और चाप खींचेंगे कहाँ तक, ये जो आपको ऊपर से लाइनें आ रही है इन दोनों को मिलाते हुए, ठीक है। तो हमारा पॉइंट ये है, हम यहाँ पर रेडियस लेंगे और इसको राउंड करेंगे। हम्म। इसके तुरंत बाद आपको क्या करना है कि एफ वन और एफ टू है ना, एफ वन और एफ टू क्या करना है, इसको सेंटर मानना है और सेंटर मानकर आपको छोटे चाप खींचना है, ठीक है। तो इस दोनों को क्या कीजिएगा, केंद्र मानते हुए, यानी कि पुनः क्या होगा आपको एफ वन और एफ टू आपका सेंटर पॉइंट होगा। ये क्या हो जाएगा आपको, हम यहाँ घेर के लिख देते हैं, है ना, सेंटर पॉइंट, ये भी सेंटर पॉइंट हो जाएगा। अभी सेंटर पॉइंट हो जाएगा तो रेडियस हमारा क्या होगा, इस बात को भी ध्यान रखें कि रेडियस हमारा जो होगा, रेडियस क्या लेंगे तो रेडियस हमारा यहाँ से और ये हो जाएगा। तो इसका भी आपको कुछ नाम रखना होगा, जैसे मान लेते हैं हम कि यहाँ एन और इसे एम दे देते हैं। यहाँ आपको हम कहते हैं कि ये आपको आर है और एक एस एस और आर है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये आपका पॉइंट हो जाएगा। और यहाँ से फिर हम इसको चाप रख के कंपास के नीडल यहाँ रखेंगे एफ पर और एक रेडियस लेके उसको हम राउंड कर देंगे इस प्रकार से। ये जो बनेगा हमारा इलिप्स, ये फ्रेश आपका फोर पॉइंट सेंटर मेथड के द्वारा इलिप्स बनेगा। और ये कल बहुत जो बच्चे हैं उसको कंप्लीटेड नहीं कर पाए, बहुत मिस्टेक किए। तो इस प्रकार से हम इसको राउंड कर रहे हैं। अब आपके सामने दिख रहा है ये फोर पॉइंट सेंटीमीटर बन चुका है। एक बार फिर से समझ लेंगे, यहाँ पे जो वैल्यू आपको मतलब लिखा गया है वो पॉइंट हमने तीन यहाँ दिया है, तो हमारा पॉइंट यहाँ पे जो होगा कि दो हो जाएगा। इस बात को ध्यान रख लेंगे।
और इसमें जो है कि इस तरह से कंप्लीट करने के बाद आपको डायमेंशन इसको देना होता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक नीचे वर्टिकल लाइन खींचेंगे और स्केल के मदद से, और एक यहाँ भी वर्टिकल खींचेंगे। और इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा जो लाइन है इसे हम इरेज कर लेंगे और इसे भी हल्का कर देंगे। जो भी आपके यहाँ पे लाइनें हैं वो सभी लाइन को इरेज कर लेना होगा, नहीं कि हल्का कर देना होगा। और उसके बाद आपको क्या होना है, एक डायमेंशन लाइन खींचना होगा। ये इस तरह से डायमेंशन लाइन खींचिएगा। डायमेंशन लाइन खींचने के बाद इसमें के अंदर डायमेंशन लाइन जो होता है एरोहेड बना दीजिएगा। एरोहेड बनाने के बाद इस पर लिख दीजिएगा कितना जी, 80। और दूसरे साइड के लिए हमको जो वैल्यू दिखना है यहाँ पे जो क्या इसका माइनर एक्सिस होगा, तो माइनर एक्सिस के भी हम यहाँ पे डायमेंशन कर देंगे इस प्रकार से। इसके जिस तर जिस प्रकार से आप आइसोमेट्रिक में, ऑब्लिक में या ऑर्थोग्राफिक में करते हो उसी प्रकार से यहाँ भी करना है, है ना। तो बहुत बच्चे क्या कर रहे थे कि इसको बहुत नीचे ले जाकर कर रहे थे और इसको बहुत दूर ले जाकर कर रहे थे, तो इस तरह से उनका अच्छा नहीं हो रहा था। और हम कल एग्जाम में थे, एग्जामिनेशन ड्यूटी में है, तो वो थोड़ा सा कल उसका अपडेट नहीं दे पाए हैं। तो यहाँ आपको क्या लिखना होगा, 40 लिखना होगा। और 40 80 लिखने के बाद आपको यहाँ दिखाना होगा कि हमने क्या लिखा है यहाँ पे। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग माइनर और एक्सिस, ठीक है। और नीचे को लिख देंगे हम लोग मेजर एक्सिस, ये हो गया। और लास्ट में सबसे नीचे इसको लिखना होगा कि all dimensions are in M M. और इसके ऊपर या नीचे में आपको हर हाल में लिखना होगा ELLIPSE फोर CENTRE METHOD आपको लिखना होगा हर हाल में। इसके यहाँ पर ऊपर लिख दीजिए या इसके नीचे लिख दीजिए। तो इस प्रकार से आपका ये आंसर कंप्लीट हो चुका है। इसमें आपको कहीं भी आपको डाउट होता है तो इसके कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर कमेंट करें और इस पर रिप्लाई करें कि आपका क्या आंसर बनाए थे और क्या आपने गलत किया था, आपको यहाँ पे क्या डाउट था जिससे आपने आंसर नहीं कर पाते थे। इस सभी डाउट को यहाँ पे क्लियर हम कर दिए होंगे। अभी भी आपको कोई डाउट है तो इस कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। और इससे रिलेटेड और भी इस तरह का आपको आंसर चाहते हैं कि सभी इस तरह का जो भी है क्वेश्चन है उसका आंसर चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और यदि हम इसको बना रहे हैं और आपको हेल्पफुल हो रहा है तो इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, ठीक है, कि मेरा भी मोटिवेशन बना रहे, आपके लिए हम लेकर आते रहें। तो इस प्रकार से कंप्लीट हुआ। और सीट पे जो भी एक्स्ट्रा चीज़ होता है उसे इरेज कर देते हैं क्योंकि इसको हम नहीं रखते हैं। वीडियो में मिल नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, यानी कि आपको टेम्पलेट जो दिए गया है कवर टेम्पलेट उसके आंसर के साथ मिलेंगे, जिसमें आपको एलाइट सिस्टम करना है तो उसके बारे में हम बताते हैं अगले वीडियो में, ठीक है। और इस प्रकार से इसमें देखेंगे कि आपको आर्च मेथड होता है, कंसेंट्रिक सर्किल मेथड होता है, आपको रेक्टेंगल स्पर्श विधि होता है और लूप विधि होता है, है ना, ये फोर पॉइंट CENTRE METHOD होता है। तो इस प्रकार सभी इसका आंसर यहाँ पे आपको अपलोड कर देंगे, एक एक करके आपका आंसर हो जाएगा वहाँ पे जो भी बार बार पूछा जा रहा है, है ना। तो फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।